Covid-19 update. जम्मू से 961 के करीब करीब लोग recover हुए हैं आज। 375 लोग कश्मीर डिवीजन से recover हुए हैं और छह सौ छियानवे, सिक्स नाइन्टी सिक्स नए पॉजिटिव केसेस आए हैं। इसमें से दो सौ छिहत्तर, two seventy six positive cases Jammu division से और 420 पॉजिटिव केसेस कश्मीर डिवीजन से आए हैं। अब ये आंकड़ा रोज मैं आपके साथ शेयर करता हूं और आज के दिन जो एक्टिव पॉजिटिव केसेस हैं वो अब सिर्फ ग्यारह हजार चार सौ बयासी के करीब करीब रह गए हैं। Recover और जिन्हें डिस्चार्ज किया गया है उनकी तादाद 69,020 है और जो लोग हमसे इस Covid-19 की इस महामारी के बीच में बिछड़ गए उनकी तादाद एक हज़ार दो सौ इक्यानवे यानी 1291 है। और टोटल अगर हम फिगर्स की बात करें तो जम्मू, जम्मू रीजन से बत्तीस हज़ार सात सौ पचासी के करीब करीब Covid-19 पॉजिटिव केसेस आए और कश्मीर डिवीजन से 49,008 Covid-19 के केसेस आए और टोटल 81,793 का आंकड़ा जम्मू कश्मीर का है Covid-19 पॉजिटिव केसेस का। मास्क पहनना, सोशल डिस्टेंसिंग और हाथों को धोते रहना, ये तीन चीजें और साथ में जो होम आइसोलेशन का प्रावधान सरकार ने किया उसका असर कितना पड़ा है वो तो आने वाले वक्त में पता चलेगा, लेकिन जिस तरीके से पिछले कुछ दिनों से नंबर एकदम कम हुए हैं, हम भी इसको लेकर चिंतित हुए थे। हमने कुछ थोड़ी पड़ताल की है, क्या निकला है उस पड़ताल में वो कल आपके साथ शेयर करेंगे। अभी की स्थिति ये है कि कश्मीर से आज एक सौ छियासी केसेस आए, जबकि जम्मू से कुल 89 केसेस आए। बडगाम से 469 नए केस, माफ कीजिएगा, बडगाम से 52 टोटल केसेस नए आए, बारामूला से 71, पुलवामा से 22, कुपवाड़ा से 15, अनंतनाग से 21, बांडीपुरा से 18, गांदरबल से 24, कुलगाम से 7 और शोपियान से 4 केसेस नए आए। जम्मू से आज 89 केसेस नए आए, तो ये एकदम से ड्रॉप जो कम से कम 200-250 का ड्रॉप जो देखने को मिल रहा है, ये इसकी थोड़ी सी पड़ताल हमने की है, क्या निकल के आया है वो आप जरूर कल देखिएगा। रजौरी से 34 केसेस, उधमपुर से 17, डोडा से 10, कठुआ से 43, पुंछ से 47, सांबा से 11, रामबन से 8, किश्तवाड़ से 15, रियासी से 2। टोटल आज के दिन दो सौ छिहत्तर केसेस, 276 केसेस आज जम्मू डिवीजन से आए हैं और जम्मू कश्मीर से कुल मिलाकर छह सौ छियानवे केसेस आज के दिन आए हैं। जिन जो मौत का आंकड़ा है वो कश्मीर में 310 श्रीनगर डिस्ट्रिक्ट का है और जम्मू में 212 जम्मू डिस्ट्रिक्ट का है। जम्मू डिस्ट्रिक्ट का मौत का आंकड़ा इसलिए भी ज्यादा है क्योंकि गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जम्मू में रजौरी से अगर कोई पेशेंट रेफर होके आया, डोडा से कोई रेफर होके आया, कठुआ से कोई रेफर होके आ गया, उसकी मौत अगर गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज के अंदर हुई तो उस वो मौत जो है जम्मू डिस्ट्रिक्ट के खाते में आई है। तो उस चीज को भी आपको थोड़ा ध्यान में रखना होगा। रजौरी से उनतालीस, उधमपुर से 22, डोडा से 38 लोग अभी तक Covid-19 का शिकार हुए हैं। कट, माफ, शिकार का मतलब कि हमसे बिछड़े हैं। 28 लोग कठुआ से, पुंछ से 18, सांबा से 24, रामबन से 11, किश्तवाड़ से 11, रियासी से 6। उनानवे लोग बडगाम से Covid-19 के कारण जो है उनकी मौत हुई है। बारामूला से 126, पुलवामा से अब तक 72 लोग, कुपवाड़ा से 70 लोग, अनंतनाग से 69, बांडीपुरा से 41, गांदरबल से 30, कुलगाम से 43, शोपियां से 32। ये आपने देखा होगा कि कैपिटल सिटीज के अलावा फिगर बहुत कम है। इसका एक कारण तो ये हो सकता है कि इंफेक्शन वहां फैला ही नहीं, और अगर फैला भी तो कंटेन हुआ, या दूसरा कारण उसका ये हो सकता है कि टेस्टिंग कम हो रही है। दो में से कोई ना कोई चीज जरूर है। क्या है ये स्ट्रेट लाइन की पड़ताल में आपको आ, कल थोड़ा बहुत जो है आपकी समझ में आ जाएगा। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट आंकड़ा जो आपके साथ आज तक शेयर नहीं किया, जो बहुत कुछ Covid-19 को लेकर बताता है। पहली बात तो ये कि गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में वेंटिलेटर अवेलेबल है, चलाने वाले लोग नहीं, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन हर Covid-19 पॉजिटिव पेशेंट को वेंटिलेटर की जरूरत हो ऐसा नहीं है। वेंटिलेटर कोई आ, मामूली यंत्र नहीं है। वेंटिलेटर एक ऐसा इक्विपमेंट है जिस इक्विपमेंट को इस्तेमाल तब किया जाता है जब आपको लगता है कि बाकी तमाम तरीके एक आद, एक पेशेंट को ये इंश्योर करने के लिए कि वो सांस लेता रहे, बाकी जब तमाम तरीके आपके फेल हो जाते हैं तो आप वेंटिलेटर पर आते हैं। वेंटिलेटर का मतलब हो गया सिवियरली सिक, बहुत ज्यादा बीमार पेशेंट, ठीक है जी। तो और वेंटिलेटर को चलाने के लिए भी स्पेशलिस्टों की जरूरत है। ये वेंटिलेटर भी कोई आम सी चीज नहीं है कि आपने 10-12 दिन की ट्रेनिंग किसी नर्स को दे दी या 10-12 दिन की ट्रेनिंग किसी आपने नर्सिंग ऑर्डरली को दे दी तो वो चला सके। ये भी पॉसिबल नहीं है कि आप किसी पैरामेडिक को कहें कि वो ये चलाए। तो बहुत सूझबूझ से इसको चलाना है। बहुत सारे पैरामीटर्स होते हैं जिनका ध्यान रखना पड़ता है वेंटिलेटर को चलाने से पहले। ऑक्सीजन सप्लाई का जहां तक ताल्लुक है, सेम ऑक्सीजन सप्लाई के लिए भी कानून वही है कि Covid-19 के जो पॉजिटिव पेशेंट्स हैं उनमें जिनकी ऑक्सीजन सेचुरेशन गिरती है उन्हें हाई फ्लो ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है। हाई फ्लो ऑक्सीजन एक दिक्कत गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में रही है, उसको लेकर भी मेडिकल कॉलेज ने कुछ कदम उठाए हैं, हम आपके साथ शेयर करेंगे, लेकिन वो भी जैसे मैंने आपको बताया कि कल आपको गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में स्थिति क्या है वो थोड़ा सा आप समझें। 203 टोटल कोविड डेडिकेटेड बेड्स जो हैं वो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में हैं। 115 लोग गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में आज के दिन एडमिट हैं। आइसोलेशन बेड्स जो जिन्हें हम जिनमें आईसीयू के बेड्स नहीं है, इंटेंसिव केयर यूनिट अलग होता है, आइसोलेशन बेड्स जो हैं 120 अवेलेबल हैं। इनमें ऑक्यूपाइड जो हैं वो 52 हैं, जिनमें से 3 लोग ऑक्सीजन सपोर्ट के बगैर हैं और 49 लोग इस समय आइसोलेशन वार्ड में ऑक्सीजन सपोर्ट पर गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जम्मू में हैं। और गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज जम्मू में 68 बेड्स आइसोलेशन वार्ड में अवेलेबल हैं।
उसके बाद Covid ICU beds, intensive care units, यानी वो पेशेंट जिनको बहुत ज्यादा, जिनकी बहुत ज्यादा जिनको केयर की जरूरत है। टोटल बेड्स अवेलेबल हैं 83। इनमें से वेंटिलेटर पर जो लोग नहीं हैं वो 35 हैं और जो लोग नॉन इन्वेजिव वेंटिलेटर पर हैं वो 26 के करीब करीब हैं और जो इन्वेजिव वेंटिलेटर पर हैं वो सिर्फ दो लोग हैं, यानी इस समय प्रैक्टिकली दो लोग हैं जो इन्वेजिव वेंटिलेटर पर हैं, यानी मुकम्मल तौर पर वेंटिलेटर सपोर्ट पर हैं। इस वार्ड में भी 25 के करीब करीब, 20 के करीब करीब बेड्स जो हैं वो वैकेंट है। इंटेंसिव केयर यूनिट का मतलब वो हो गया कि ये वो जगह है जहां पर, जिसको लेवल वन मेडिकल कॉलेज में कहा जाता है कि बहुत ज्यादा बीमार, बहुत ज्यादा सिक लोग हैं। इन बहुत ज्यादा सिक लोगों में से 83 में से 35 लोग वेंटिलेटर पर नहीं हैं, आईसीयू में जरूर हैं, 26 लोग नॉन इन्वेजिव वेंटिलेटर पर हैं और दो लोग इन्वेजिव वेंटिलेटर पर हैं। यह स्थिति है गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज की। उसके बाद सीडी हॉस्पिटल में टोटल कोविड बेड्स 110 अवेलेबल हैं और 32 पेशेंट इस समय सीडी हॉस्पिटल में एडमिट, इस समय 32 लोग सीडी हॉस्पिटल में एडमिट हैं। 110 बेड अवेलेबल हैं और 32 जो ये पेशेंट हैं ये ऑक्सीजन सपोर्ट पर है। इस पर भी, इसमें भी आपको एक चीज समझना होगी। आ, हमारे एक पेशेंट, नोन में पेशेंट, मेरे कोई परिवार के नहीं बल्कि मेरे जान पहचान वाले पेशेंट जो हैं वो कोविड सीडी हॉस्पिटल में एडमिट थे। मैं फोन पर उनसे राब्ते पर में था तो उनकी ऑक्सीजन सेचुरेशन 92 93 के करीब करीब थी। तो उन्होंने कहा कि डॉक्टर्स ने तब भी ये एडवाइस किया है कि आप ऑक्सीजन जो है वो ऑक्सीजन सप्लाई, ऑक्सीजन लेते रहें, ये ना करें कि आप ऑक्सीजन मास्क जो है उसको ना उतारें, ऑक्सीजन मास्क कंटिन्यूसली अपने अब लगा के रखें। तो इससे आपको ये समझना होगा कि जो 32 लोग सीडी हॉस्पिटल में हैं वो क्रिटिकल नहीं हैं। ये 32 लोग वो हैं जो लोग सिम्टोमेटिक हैं मगर सिवियरली सिम्टोमेटिक नहीं है, यानी इतने ज्यादा सिम्टम्स नहीं है। ये लेवल टू में है। लेवल टू से जो पेशेंट सिक होता है उस पेशेंट को लेवल वन यानी गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में शिफ्ट किया जाता है। गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में भी आइसोलेशन वार्ड अलग है और आइसोलेशन वार्ड के अलावा आईसीयू भी है। तो 32 लोग हैं और 78 बेड इस वक्त वहां पर अवेलेबल है, वैकेंट है। गवर्नमेंट हॉस्पिटल गांधीनगर जम्मू की पोजीशन क्या है? कोविड डेडिकेटेड बेड्स की तादाद 90 है और कुल आठ लोग, आठ पेशेंट इस समय एडमिट है वहां पर। 90 बेड्स वहां पर खाली हैं और ऑक्सीजन सपोर्ट पर सात लोग बिना ऑक्सीजन सपोर्ट के हैं, यानी बिल्कुल ठीक ठाक है, उन्हें ऑक्सीजन सपोर्ट की जरूरत नहीं, और एक पेशेंट है जिसे ऑक्सीजन सपोर्ट दी जा रही है और बयासी बेड, 82 बेड्स जो हैं वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल गांधीनगर में भी वैकेंट हैं। तो आप स्थिति समझ जाएं कि ये तीन जो मैंने आपको बताए, government medical college Jammu, CD hospital, government hospital Gandhinagar की पोजीशन आप ध्यान से आप सुने और आप समझें, इससे आपको एक क्लियर पिक्चर हो जाएगी कि जो पोजीशन गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज के अंदर है वो क्या है और जो बाहर सुनने में आ रहा है वो क्या है। गांधीनगर हॉस्पिटल का एमसी न्यू ब्लॉक, जो न्यू मैटरनिटी हॉस्पिटल भी जिसको हम कहते हैं, एक बेड्स हैं वहां पर और पूरे का पूरा खाली है। ये भी कोविड डेडिकेटेड हॉस्पिटल है, कोई पेशेंट नहीं है, आ, ये सरकार कह रही है, सरकार का आंकड़ा कह रहा है। गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज डोडा में छियासठ बेडेड बेड्स को कोविड डेडिकेटेड कर दिया गया है। कुल आठ लोग एडमिट हैं। पचपन बेड जो हैं वो isolation beds, fifty five isolation beds हैं। इनमें दो लोग बिना ऑक्सीजन सपोर्ट के हैं और छह लोगों को ऑक्सीजन सपोर्ट दिया गया है। सैंतालीस बेड वैकेंट वैकेंट हैं और उसके अलावा ग्यारह आईसीयू बेड्स भी गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज डोडा में अवेलेबल हैं, लेकिन इस समय डोडा के गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में कोई भी पेशेंट आईसीयू में नहीं है, यानी स्थिति काफी अच्छी है। आईसीयू में ना होने का मतलब यह है कि कोई भी पेशेंट इतना क्रिटिकल नहीं है कि उसे आईसीयू में शिफ्ट करना पड़ा हो। गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज रजौरी की पोजीशन यह है कि 24 बेड्स को डेडिकेट किया गया है कोविड के लिए। 10 पेशेंट वहां एडमिट हैं, इनमें से एक पेशेंट ऑक्सीजन सपोर्ट पर है और आठ पेशेंट, माफ कीजिएगा, एक पेशेंट जो है वो बिना ऑक्सीजन सपोर्ट के हैं और आठ पेशेंट ऑक्सीजन सपोर्ट पर हैं। ग्यारह बेड्स वहां पर वैकेंट हैं और वहां पर भी आईसीयू में चार बेड्स हैं, लेकिन इन इन चार बेडों में से वेंटिलेटर सपोर्ट पर एक पेशेंट है और तीन आईसीयू बेड्स भी खाली हैं। तो ये भी आपकी, आपको थोड़ा सा आपका जो है पोजीशन आपके सामने रख रहा है कि किस तरीके से सरकार इस सबको मैनेज कर रही है। Government medical college Rajouri, government medical college Kathua में 35 बेड्स आईसीयू डिक्लेयर किए, 35 बेड्स कोविड डेडिकेटेड कर दिए गए। इन 35 में से 18 पेशेंट वहां एडमिट हैं, छह पेशेंट जो हैं, 12 पेशेंट ऑक्सीजन सपोर्ट पर हैं और छह पेशेंट बिना ऑक्सीजन सपोर्ट के हैं। आईसीयू में भी वहां पर पांच बेड हैं, मगर पांचों के पांचों वैकेंट हैं। नारायणा हॉस्पिटल कटरा में 55 बेड्स कोविड डेडिकेटेड कर दिए गए, चौवालीस पेशेंट, 44 पेशेंट एडमिट हैं। एक तस्वीर दिखा रहा है कि नारायणा हॉस्पिटल में 44 बेड्स इस समय कोविड डेडिकेटेड, 55 बेड्स में से 44 बेड जो हैं वो कोविड पेशेंट्स वहां पर एडमिट हैं। इनमें से 9 लोग जो हैं वो ठीक हैं, उन्हें ऑक्सीजन सपोर्ट की जरूरत नहीं, लेकिन 30 लोग ऐसे हैं जो ऑक्सीजन सपोर्ट पर इस समय हैं। इसी तरीके से नारायणा में 10 लोग, 10 बेड्स जो है आईसीयू में उनको डेडिकेट किया गया है कोविड के लिए। उसमें से तीन लोग जो हैं नॉन इन्वेजिव वेंटिलेटर पर हैं और एक इन्वेजिव वेंटिलेटर पर हैं। उसके अलावा एक और पेशेंट है जो वेंटिलेटर पर नहीं है, सिक काफी है, तो पांच लोग वहां पर कोविड आईसीयू बेड्स पर हैं। डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल रियासी में कुल आठ लोग, आठ पेशेंट एडमिट हैं इस, इस समय 54 बेड्स हैं वहां पर, और इन आठ में से तीन लोग ऑक्सीजन सपोर्ट पर हैं और पांच बिना ऑक्सीजन सपोर्ट के हैं। आ, कोई भी वहां पर आईसीयू, वहां पर भी चार आईसीयू के बेड जो हैं उन्हें कोविड डेडिकेटेड कर दिया गया है, लेकिन उन बेड्स पर कोई भी नहीं है। सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल कटरा रियासी, वहां पर कोई एडमिशन नहीं हुआ है। तेईस बेडेड बेड्स हैं वहां पर जिनको कोविड डेडिकेटेड कर दिया गया है, बीस अवेलेबल हैं और बीस के बीस बेड जो है वो खाली हैं। तीन आईसीयू में हैं, वो भी कोविड डेडिकेटेड हैं लेकिन वो भी खाली हैं। डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल किश्तवाड़ एक सौ सत्ताईस बेड्स वहां पर कोविड डेडिकेटेड कर दिए गए, चौदह पेशेंट एडमिट हैं, चार जो है वो ऑक्सीजन सपोर्ट पर हैं और दस जो हैं बिना ऑक्सीजन सपोर्ट के सिर्फ वहां एडमिट हैं। आईसीयू में दो बेड्स को कोविड डेडिकेटेड कर दिया गया है लेकिन वो खाली हैं। डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पुंछ बतालीस बेड्स हैं वहां पर, कुल एक पेशेंट एडमिट है और वो वही वो एक भी जो है वो ऑक्सीजन सपोर्ट पर है, दो आईसीयू बेड्स हैं, दोनों वहां पर खाली हैं। Community health centre CHC Mendhar, उसमें बत्तीस बेड्स कोविड डेडिकेटेड कर दिए गए हैं, पांच पेशेंट एडमिट हैं, पांचों ऑक्सीजन सपोर्ट पर हैं, और दो वहां पर आईसीयू बेड्स भी हैं लेकिन दोनों खाली हैं। सीएचसी सुरनकोट में तीस बेड्स हैं, खाली है। डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल रामबन में बाईस बेड्स हैं, सब खाली हैं, दो आईसीयू में हैं, वो भी खाली हैं। उसके अलावा एएच घगवाल में तेईस बेड्स हैं, सभी खाली हैं। डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल उधमपुर में एक सौ आठ बेड हैं, आठ पेशेंट एडमिट हैं, आठों ऑक्सीजन सपोर्ट पर हैं, सौ बेड वहां पर खाली हैं। ये वहां की स्थिति है। आठ आईसीयू में बेड्स हैं, आठ के आठ बेड जो हैं वो खाली हैं। सीएचसी रामनगर में कोई पेशेंट एडमिट नहीं हुआ, सीएचसी चिनैनी में भी कोई पेशेंट एडमिट नहीं हुआ। तो चिनैनी, रामनगर, घगवाल, रामबन, सुरनकोट, उसके अलावा Reasi, SDH sub district hospital Reasi, ये पेशेंट इन जगहों के पेशेंट कहां गए? जाहिर सी बात है वो भी जम्मू में होंगे। इसी तरीके से अगर आप श्रीनगर की स्थिति देखें तो कश्मीर डिवीजन में एसएमएच हॉस्पिटल जीएमसी श्रीनगर की अगर बात करें, एक सौ दो पेशेंट वहां एडमिट हैं, दो सौ छियालीस टोटल बेड हैं और इन एक सौ दो में से पचानवे लोग ऑक्सीजन सपोर्ट के ऊपर हैं और एक सौ सैंतीस बेड जो हैं वो इस वक्त एसएमएचएस हॉस्पिटल श्रीनगर में अवेलेबल हैं। स्किम्स हॉस्पिटल सौरा में लगभग दो सौ बावन के करीब करीब बेड्स हैं, इसमें से 140 वैकेंट हैं, आठ आईसीयू बेड्स हैं, इन आठ में से दो बेड वैकेंट हैं और आठ पेशेंट हैं जिनमें से छह लोग हैं लेकिन वो वेंटिलेटर पर नहीं हैं, बिना वेंटिलेटर की सपोर्ट के वहां पर हैं। सीडी हॉस्पिटल श्रीनगर में 109 टोटल बेड्स हैं, 50 पेशेंट इस समय एडमिट हैं, इन 50 में से 32 ऑक्सीजन सपोर्ट पर हैं और 12 जो हैं वो ऑक्सीजन सपोर्ट पर नहीं हैं। चार सत्रह आइसोलेशन के बेड्स हैं, दो लोग वेंटिलेटर पे हैं और चार वेंटिलेटर पे नहीं हैं, ग्यारह बेड्स यहां पर भी अवेलेबल हैं। SKIMS medical college and hospital Bemina Srinagar एक सौ चौहत्तर टोटल बेड्स को डेडिकेट किया कोविड डेडिकेटेड, इसमें से 61 पेशेंट जो हैं वो इस समय एडमिट हैं वहां पर, उनतीस ऑक्सीजन सपोर्ट पर हैं और उनतीस बिना सपोर्ट के हैं। चौबीस आईसीयू में बेड्स वहां डेडिकेट किए गए, इनमें से तीन लोग हैं वो जो आईसीयू में हैं, तीनों लोग ठीक हैं, वेंटिलेटर पर नहीं हैं। सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल श्रीनगर में 19 कोविड डेडिकेटेड बेड्स हैं, सभी खाली हैं, 17 बेड्स वहां पर अवेलेबल हैं, दो बेड्स वहां पर आईसीयू में अवेलेबल हैं। जेएलएनएम हॉस्पिटल श्रीनगर में डेढ़ सौ बेड्स कोविड के लिए डेडिकेट किए गए, लेकिन आज के दिन कुल 10 पेशेंट वहां पर एडमिट हैं, जिनमें से तीन ऑक्सीजन सपोर्ट पर हैं और सात बिना ऑक्सीजन सपोर्ट के वहां पर हैं। आइसोलेशन आईसीयू में कोई भी नहीं है। बहुत मुबारक है श्रीनगर के उन डॉक्टर्स को जो बहुत जबरदस्त मेहनत कर रहे हैं और मेहनत जो है वो रंग ला रही है और दिख रहा है यहां पर कि आईसीयू की अगर मैं श्रीनगर में बात करूं तो एसएमएचएस हॉस्पिटल जीएमसी श्रीनगर में वेंटिलेटर पर सात लोग हैं, स्किम्स हॉस्पिटल सौरा में कोई भी वेंटिलेटर पर नहीं है, सीडी हॉस्पिटल में दो लोग वेंटिलेटर पर हैं, SKIMS medical college and hospital Bemina में कोई वेंटिलेटर पर नहीं है, सुपर स्पेशलिटी में कोई वेंटिलेटर पर नहीं, जेएलएनएम में कोई वेंटिलेटर पर नहीं। कश्मीर नर्सिंग होम में पचास बेडेड हैं, पचास बेड्स हैं, पंद्रह कोविड डेडिकेटेड हैं, चार लोग ऑक्सीजन पर, ग्यारह लोग ऑक्सीजन सपोर्ट के बगैर हैं, कोई भी आईसीयू में नहीं है। आईसीयू वहां पर है ही नहीं तो सवाल ही पैदा नहीं तो कोई आईसीयू में होगा। गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज बारामूला में पचहत्तर बेडेड है, तिरतालीस लोग इस समय एडमिट हैं, सैंतीस ऑक्सीजन सपोर्ट पर हैं, छह लोग जो हैं बिना ऑक्सीजन सपोर्ट के हैं। आईसीयू में पांच बेड्स हैं लेकिन सभी खाली हैं। एसडीएच सोपोर बारामूला में छब्बीस लो, लोग इस समय एडमिट हैं, एक सौ वन फिफ्टी नाइन बेड्स को कोविड डेडिकेटेड वहां पे किया गया था, तेरह ऑक्सीजन सपोर्ट पे, तेरह बिना सपोर्ट के, नौ आईसीयू में बेड्स हैं, सभी खाली हैं। Trauma hospital government medical college Anantnag, government medical college Anantnag में छिहत्तर बेड्स हैं, कुल ग्यारह बेड्स पर इस वक्त पेशेंट हैं और इन ग्यारह में से भी पांच लोग हैं जो ऑक्सीजन सपोर्ट पर हैं, आईसीयू में छह लोग हैं, छह के छह लोग वेंटिलेटर सपोर्ट के बगैर आईसीयू में हैं।
गवर्नमेंट में उसके अलावा ट्रॉमा हॉस्पिटल बिजबिहाड़ा अनंतनाग 110 बेड्स वहां पर कोविड डेडिकेटेड कर दिए गए। तीन लोग वहां पर हैं और तीनों लोग बिना ऑक्सीजन सपोर्ट के हैं, ठीक है जी। और वहां पर आईसीयू नहीं है और आईसीयू की पोजीशन यह है कि आईसीयू में कोई भी नहीं है। एनटीपीसी अखूरा मटन में कोई भी नहीं है। सीएचसी कुपवाड़ा में 12 लोग हैं। डीएच डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पुलवामा में 23, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल गांदरबल में 11, डीएच कुलगाम में कोई भी नहीं, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल शोपियान में कोई भी नहीं, सीएचसी हाजन में चार लोग एडमिट हैं, तिबिया कॉलेज फॉर यूनानी मेडिसिन में कोई भी नहीं, एनएचपीसी बांडीपुरा में एक, सीएचसी the power में कोई भी नहीं, डीएच बडगाम में कोई भी नहीं, एनटीपीसी बिल्डिंग पेटकूट बडगाम में तीन लोग हैं, पीएचसी छानपुरा में नौ लोग हैं और एनटीपीएचसी न्यू बिल्डिंग फरीसाबाद बडगाम में कोई भी नहीं है। तो कुल मिलाकर पोजीशन और स्थिति ये है कि बहुत हद तक गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में जो बेड्स की ऑक्यूपेंसी है वो कम हुई है। हालांकि इल्जाम ये लग रहा है कि पेशेंट जो है वो लोकल जो जम्मू और कश्मीर में मेडिकल कॉलेजेस हैं उनको छोड़कर बाहर इलाज कराने जा रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं हो सकता कि हजारों लोग अपना इलाज कराने के लिए खासकर कोविड से पॉजिटिव होकर जम्मू कश्मीर, जम्मू से बाहर जा रहे हैं, कश्मीर से बाहर जा रहे हैं। इसकी प्रोबेबिलिटी बहुत कम है, क्योंकि जिस समय खांसी बुखार है, आप पेशेंट दिक्कत हो रही है, सांस लेने में परेशानी हो रही है, तो पहली जगह गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज होता है जहां अक्सर और बेशतर लोग आते हैं। तो जाहिर सी बात है एडमिशन के वक्त कम से कम, टेस्ट करते वक्त कम से कम पता ही चलेगा कि कितने लोग टोटल पॉजिटिव हैं। उम्मीद और तवक्का ये आने वाले दिनों में Covid-19 की ये जो परेशानी है ये जम्मू कश्मीर में कम होगी, मगर मास्क पहनना, हाथ सैनिटाइज करते रहना और दो गज की दूरी बहुत ज्यादा जरूरी।